तो ये देखो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, इसमें क्या कहा जा रहा है कि एक disc है placed on the surface of a pond which is refractive index four point three metre. देखो एक पॉन्ड है, पॉन्ड मतलब होता है तालाब, ठीक ना। अगर एक तालाब है, जैसे मान लो मैं ऊपर से देख रहा हूँ, ये लाइन ऑफ इंटरफेस है, जो यहाँ पर पानी है, वाटर है नीचे, ठीक ना। और अगर ये पॉन्ड है अपना, और इस पॉन्ड में मैं एक आ, ये वाटर है जिसकी refractive index यहाँ पे दिया हुआ है। अब ये कहता है ये disc is placed on the surface of pond, मतलब इस पॉन्ड के ऊपर भी एक disc रखा मैं, ठीक है। अगर यहाँ पे मैं एक disc रखा और ये सब मैं अब ऊपर से देख रहा हूँ, चलो मान लो मैंने disc रखा और ये सब मैं अब ये ऊपर से मैं देख रहा हूँ, ठीक है ना। तो अगर मैं ऊपर से देख रहा हूँ और यहाँ पे disc रखा तो जो वाटर है इसकी refractive index है फाइव बाई थ्री यहाँ पे दिया हुआ है। तो source of light place four metre below the liquid, मतलब लिक्विड से नीचे यहाँ पर, ठीक है ना, यहाँ पे फोर मीटर जो है, फोर मीटर नीचे एक लाइट का यहाँ पे सोर्स है, ठीक ना। एक मैंने बल्ब लगा दिया जहाँ से लाइट निकल रहा है, this is the source of light S. तो यहाँ से the minimum radius of the disc needed तो light is not coming out, मतलब ये जो disc है इसकी ये वाली जो रेडियस पूछी जा रही है, रेडियस कितनी होनी चाहिए, समझ रहे, जिससे जो आ, अगर मैं ऊपर से देखता हूँ तो लाइट मेरे पास आए, ठीक है ना। जितनी अगर ऊपर से देखोगे लाइट आएगी उतनी मिनिमम रेडियस की disc मुझे रखना पड़ेगा। तो हम सबको पता है कि टी I R आप पढ़े होगे यहाँ पे कि यहाँ से अगर तुम देखोगे, यहाँ से जो लाइट आती है, ठीक है, अगर ये लास्ट वाली लाइट जो लाइट यहाँ से आ रही है, ये वाली लाइट, ठीक है, this light, अगर ये लाइट यहाँ से ऐसे टी I R हो जाए और इसके बाद तो लाइट टी I R यहाँ पर हो ही जाएगा, ठीक है ना। और इससे पहले वाली जो लाइट यहाँ से आएगी, ठीक है, समझना इसको, ये वाली जो लाइट आएगी यहाँ से, ये यहाँ से ये वाली जो लाइट येलो कलर की है वो ऑब्जर्वर की आंखों में ऐसे जाएगी, ठीक है। तो यहाँ तक जो पॉइंट ए है, यहाँ तक जो लाइट आएगी वो तो उसकी आंखों में जाएगी। सिमिलरली यहाँ से जो लाइट यहाँ आएगी तो उसका तो रिफ्लेक्शन हो जाएगा, लेकिन यहाँ से जो लास्ट वाली लाइट आएगी वहाँ वो इंटरफेस से जाएगी और इसके बाद जो लाइट आएगी वो उसका टी I R हो जाएगा, उसी मीडियम में वापस आ जाएगी, ठीक है। तो मिनिमम disc जो है इसका मतलब यहाँ यहाँ पे एक कोन बन रहा है, ये कोन, ठीक है, this is the cone. और इस कोन का जो है यहाँ पर एक कोन बना, देख रहे हो, यहाँ पे एक कोन बना है। और अगर इस कोन का तुम निकाल लोगे, रेडियस निकाल लोगे यहाँ पे, तो तुम्हारा प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ से सॉल्व हो जाएगा कि यहाँ से कितना रेडियस का कोन है, तो वो हमें अपना यहाँ से सॉल्व हो जाएगा। बात समझ में आया क्वेश्चन? तो अगर क्वेश्चन समझ में आएगा तो ये बहुत आसान है इसको करना आप, ठीक है। तो इसका करना और भी आसान है। तो एक काम करते हैं, यहाँ एक कोन बना लेते हैं, ठीक है। और ये जो राइट फोर मीटर है और यहाँ से हमें आ, इस पॉइंट पे जो पॉइंट ए मैं लिया था, यहाँ पे स्नेल्स लॉ लगा देता हूँ। ये एंगल दूसरे मीडियम में एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन नब्बे डिग्री है, ये angle of incidence critical angle C है। तो sine I multiplied by refractive index of water is equal to sine यहाँ से नाइन्टी और मल्टीप्लाइड बाई एयर की refractive index वन, ठीक है ना। तो एयर की refractive index वन है, तो अब इसको फर्दर सॉल्व करो, यहाँ से साइन यहाँ से सी क्रिटिकल एंगल और म्यू की वैल्यू यहाँ दे दे रखा है, म्यू देखो ऊपर दे रखा है, दिया है हाँ फाइव बाई थ्री। अगर म्यू की वैल्यू यहाँ से फाइव बाई थ्री आ जाएगी और यहाँ से साइन नाइन्टी कितना वन और वन, इसका मतलब ये हुआ कि साइन सी क्रिटिकल एंगल है, है उसकी वैल्यू आ जाएगी यहाँ से देखो थ्री बाई फाइव। तो यहाँ से राइट एंगल ट्रायंगल अगर यहाँ से देखोगे, ये ये राइट एंगल ट्रायंगल बना है, ये फोर है, अगर ये ये एंगल सी है क्रिटिकल एंगल है, तो ये भी एंगल सी अल्टरनेट एंगल इस वाले ट्रायंगल में। तो अगर यहाँ से देखोगे तो ये थ्री है तो ये फोर है, ठीक ना, ये फाइव है, सॉरी ये फाइव है। तो यहाँ एक ट्रायंगल बन गया है, ये वाला ट्रायंगल, ये फोर दिया हुआ था और ये अपना सी आया, ये फाइव आया और ये थ्री आया, साइन परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि रेडियस जो है वो तीन मीटर। भाई ये थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लिया हूँ क्योंकि बच्चों को समझाने के लिए, तो थर्ड ऑप्शन सही है।